आज जिस पर्सनालिटी की हम बात करेंगे, इनके पिता इंडस्ट्री के मोस्ट हैंडसम एक्टर्स में गिने जाते हैं। इनके भाई भी एक बेहतरीन एक्टर है। ये खुद भी एक्टिंग तो जबरदस्त करते हैं, लेकिन रोल्स चूज करने के मामले में बहुत ही सेलेक्टिव है। बात करेंगे hot and handsome Rahul Khanna की। Rahul Khanna की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Rahul khanna पढ़ाई के लिए इंडिया छोड़कर न्यूयॉर्क चले गए, क्यों Rahul khanna की पहली चॉइस काम करने के लिए फिल्में नहीं बल्कि टीवी बनी, और कैसे Rahul khanna आज भी हैं कंवारे। Rahul khanna के डैड vinod khanna Bollywood इंडस्ट्री के वेटरन एक्टर थे, बहुत ही हैंडसम थे और अपने डैड की तरह Rahul khanna भी बड़े होकर हैंडसम ही हुए। इनकी मॉम गीतांजलि एक मॉडल रह चुकी थी। Rahul khanna को अपने पिता के साथ कम ही समय मिल पाया। इसके पीछे कारण ये था कि जिस वक्त Rahul khanna और उनकी फैमिली में सब कुछ ठीक चल रहा था, तब vinod khanna साहब लाइफ का मतलब ढूंढने के लिए ओशो में चले गए, जिसके बाद से ही Rahul khanna और उनकी फैमिली अकेली हो गई। Rahul khanna की परवरिश मुंबई में ही हुई। बॉम्बे इंटरनेशनल स्कूल से उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। इसके बाद मुंबई के सेंट जेवियर कॉलेज से इन्होंने अपने आगे की पढ़ाई की और Rahul khanna अपने पिता की तरह फिल्मों में ही आना चाहते थे, इसीलिए थिएटर की पढ़ाई के लिए वो न्यूयॉर्क के ली स्ट्रॉसबर्ग थिएटर इंस्टीट्यूट चले गए। 92 की ये बात है। एक साल तक वहां पर थिएटर करने के बाद Rahul khanna ने आगे और पढ़ाई की। उन्होंने मैनहट्टन का इंस्टीट्यूट ऑफ विजुअल आर्ट्स भी ज्वाइन किया और आगे की दो साल वहां पढ़ाई की। उसी दौरान Rahul khanna को पता चला कि एमटीवी एशिया जो है नए फेसेस ढूंढ रहा है, तो तब Rahul khanna ने अपना एक सीवी और अपनी पिक्चर्स अटैच करके एमटीवी के ऑफिस भेज दी। कुछ दिनों बाद राहुल को एमटीवी से कॉल आया, जिसके बाद उनके मल्टीपल राउंड्स ऑफ ऑडिशंस हुए और फाइनली Rahul khanna एमटीवी के लिए वीजे के रूप में सेलेक्ट हो गए। इस दौरान उन्होंने MTV most wanted, MTV select, MTV hit list, MTV hanging out, MTV fresh जैसे शोज होस्ट किए। Rahul khanna को वहां पर इंस्टेंट पॉपुलैरिटी मिल गई, उनको हॉट वीजे का टैग मिल गया और सभी तरफ Rahul khanna की डिमांड बढ़ गई। इसी दौरान एमटीवी ने Rahul khanna को सिंगापुर ट्रांसफर कर दिया। यही वो टाइम था जब Rahul khanna के भाई akshay khanna Bollywood इंडस्ट्री में Launch हो गए थे और akshay khanna को Launch करने के बाद vinod khanna साहब अपने बड़े बेटे यानी कि rahul khanna को भी इंडस्ट्री में Launch करना चाहते थे। इनफैक्ट rahul khanna के लिए vinod khanna साहब ने एक फिल्म भी प्लान कर ली थी। इस फिल्म का टाइटल रखा गया था मेड इन इंडिया। लेकिन उसी दौरान जब akshay khanna की फिल्म हिमालय पुत्र रिलीज हुई और वो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर खास नहीं परफॉर्म कर पाई, तब rahul khanna की ये फिल्म भी अटक गई और rahul khanna को फिर vinod khanna साहब ने Launch करने का आइडिया ही कैंसिल कर दिया। इसके बाद rahul khanna अपने थिएटर में ही ध्यान देने लगे। इस दौरान उन्होंने ईस्ट इज ईस्ट नाम के प्ले में काम किया। rahul khanna के लिए ये पहला थिएटर एक्सपीरियंस था और ये एक्सपीरियंस उनके लिए काफी अच्छा रहा। उन्होंने एक्टिंग को बहुत एंजॉय किया। यही वो टाइम था जब दीपा मेहता एक फिल्म पर काम कर रही थी। इस फिल्म में उन्होंने aamir khan को लीड एक्टर के रूप में लिया था। nandita das फिल्म की एक्ट्रेस थी और सेकेंड लीड में rahul khanna को दीपा मेहता ने कास्ट किया था। rahul khanna ने इससे पहले दीपा मेहता का नाम सुना था क्योंकि उन्होंने फायर फिल्म देखी थी, लेकिन जब दीपा मेहता ने rahul khanna को ये स्टोरी सुनाई तो उन्हें उनका कंसेप्ट काफ़ी पसंद आया, जिसके बाद rahul khanna ने इस फिल्म के लिए हाँ कह दिया। लेकिन वो थोड़े नर्वस थे क्योंकि उनकी ये पहली फीचर फिल्म थी और कैमरा फेस करने से राहुल काफ़ी झिझक रहे थे। राहुल ने शूटिंग के पहले दिन की पूरी तरीके से तैयारी कर ली थी, अपने आप को हर तरीके से तैयार कर लिया था, लेकिन पहले ही दिन शूटिंग कैंसिल हो गई क्योंकि उस दिन दीपा मेहता की तबीयत थोड़ी खराब हो गई। और अगले दिन जब rahul khanna को शूट के लिए बुलाया गया तो उनके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसकी उन्होंने कामना तक नहीं की थी। rahul khanna को पहला ही सीन देना था nandita das के साथ, वो किसिंग सीन। हालांकि सेट पर दीपा मेहता ने rahul khanna को काफी कंफर्टेबल फील करवाया, जिसके बाद उन्होंने जैसे तैसे इस सीन को पूरा किया। लेकिन जब ये सीन अच्छे से पूरा हो गया तो उन्हें सुकून मिला और यही सुकून वो जिंदगी में ढूंढ रहे थे। एक्टिंग करके rahul khanna को काफी अच्छा लगा। जहां एक तरफ उस दौरान Bollywood में कई सारे स्टार किड्स Launch हो रहे थे, ज्यादा करके रोमांटिक फिल्मों से ही Launch हो रहे थे, उसमें डांस नंबर्स होते थे, रोमांटिक scenes होते थे, वहीं rahul khanna इंडस्ट्री में आए पैरेलल सिनेमा के थ्रू, वो एक बेहतरीन एक्टर के रूप में जाने गए। हालांकि कमर्शियल सिनेमा अभी भी उनसे दूर था, लेकिन rahul khanna को भी फिल्मों की इतनी भूख नहीं थी कि ऐसे ही कोई भी रोल वो कर ले, वो कंटेंट ओरिएंटेड रोल्स करना चाहते थे। इसके बाद वो दीपा मेहता के साथ ही Bawandar में नजर आए। Bollywood Hollywood नाम की फिल्म उन्होंने की, जिसका रंग रंग तेरे रंग रंग में सॉन्ग काफी पॉपुलर हुआ था। लीजा रे के साथ वो इस फिल्म में नजर आए थे। rahul khanna की फैन फॉलोइंग थी, उनको लोग काफी पसंद करते थे, लेकिन लोग चाहते थे कि rahul khanna ज्यादा से ज्यादा फिल्में करे, बट rahul khanna अपने काम को लेकर काफी चूजी हो गए थे। सबसे बड़ी बात, जिस तरह की फिल्में उस दौरान चल रही थी उस तरह का काम rahul khanna नहीं करना चाहते थे। वो हीरोइन के आगे पीछे घूमना, डांस करना, फ्लर्ट करना, ये सब rahul khanna की एक्टिंग का हिस्सा नहीं थे। वो ऐसे रोल्स करना चाहते थे जिससे लोगों को मैसेज पहुंचे और उनकी परफॉर्मेंस का इम्पैक्ट हो। Elaan, रकीब, Dil Kabaddi जैसी कमर्शियल फिल्में Rahul khanna ने की तो सही, लेकिन ये फिल्में ही बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाई। Rahul khanna एक बार फिर से जबरदस्त रोल में नजर आए फिल्म लव आजकल में, और 2009 में आई वेकअप सिड फिल्म में तो Rahul khanna का हॉट अवतार आज भी कोई नहीं भूल सकता है। उस फिल्म में रणबीर कपूर से ज्यादा कहर तो Rahul khanna ने ढाया था। फिल्मों के अलावा Rahul khanna ने कई टीवी सीरियल्स में भी काम किया है। सीरीज 24 और द अमेरिकन्स नाम के शो में Rahul khanna ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। Rahul khanna ने अपने करियर में बहुत कम काम किया, लेकिन जितना भी काम किया उन्होंने कोशिश की है कि बेहतरीन लोगों के साथ काम करें, भले ही दीपा मेहता हो या फिर ओमपुरी साहब हो। Rahul khanna ने इंडस्ट्री में सेलेक्टिव काम किया। इसके पीछे कारण ये था कि वो अपने काम को लेकर कभी भी इनसिक्योर नहीं हुए हैं। वो फिल्मी माहौल में ही पले बड़े हैं, इसीलिए फिल्मों को लेकर जिस तरह की भूख एक बाहर के व्यक्ति को होती है, इंडस्ट्री के आउटसाइडर को होती है, उस तरह की भूख Rahul khanna के अंदर नहीं थी, क्योंकि उन्होंने इस इंडस्ट्री को बहुत अंदर से देखा है। तो उनके लिए ये इंडस्ट्री कोई नई दुनिया नहीं थी। हाँ, इस इंडस्ट्री में बेस्ट वो क्या कर सकते थे वो उन्होंने अपने करियर में करने की कोशिश की। जहां तक बात है Rahul khanna के पर्सनल लाइफ की, तो उन्होंने अपने भाई akshay khanna की तरह अपनी पर्सनल लाइफ को हमेशा प्रोटेक्टेड और गार्डेड रखा है। कभी भी अपने पिता के ओशो वाली बात या पिता के और माता के डिवोर्स की बात पर जवाब नहीं दिए और ना ही अपने पर्सनल रिलेशन को लेकर कभी भी लोगों के सामने खुलासा किया है। यही कारण है कि Rahul khanna और akshay khanna अपनी पर्सनल लाइफ में क्या करते हैं, कौन-कौन है उनके साथ, इसका खुलासा कभी हो ही नहीं पाया है। आपको बता दें कि जहां Rahul khanna akshay khanna के बड़े भाई हैं, वहीं साक्षी खन्ना नाम का एक स्टेप ब्रदर है इनके और श्रद्धा खन्ना इनकी स्टेप सिस्टर का नाम है। Rahul khanna के इंस्टाग्राम पर वो अपनी हॉट पिक्चर्स डालते रहते हैं और उनकी पिक्चर्स को हमेशा जनता का प्यार मिला है और लोगों ने बार-बार बस उनसे एक ही रिक्वेस्ट की है कि अगली बार कब किसी फिल्म में नजर आ रहे हैं। Rahul khanna इंडस्ट्री के उन चंद लोगों में से एक है जिन्होंने बहुत ही कम काम किया, लेकिन उनकी पॉपुलैरिटी आज भी बरकरार है, किसी भी करंट सुपरस्टार से ज्यादा है। Rahul khanna की कौन सी फिल्म का कौन सा किरदार आपको बहुत अच्छा लगा, कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे Bollywood की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.